में क्या पूछा है कि एलसीएम से वो पाँच को करने के लिए ट्रिक्स याद करेंगे तो रिलेवेंट नहीं है ये CTET के लिए।
क्वेश्चन बड़ा है।
Hello everyone, it's me Sneha Singh and welcome to Preparation Bee, जहां आपको टीचिंग रिलेटेड वीडियोस मिलते हैं from CDP language to any subject. इसलिए subscribe करें इस चैनल को and hit the bell icon ताकि आप एक भी बेनिफिशियल वीडियो से वंचित ना रहें। इस वीडियो में हम करेंगे CTET December 2019 maths के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। part 1 है ये, आगे के पार्ट्स में सारे क्वेश्चंस कवर कर लेंगे हम। और ध्यान रखिए कि पेपर 2 से कर रहे हैं, कंटेंट के क्वेश्चन कर रहे हैं। कंटेंट से पेपर 2 में 20 क्वेश्चंस आते हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हाउ, ध्यान रखिए कि पेपर सेट ई है ये। How many pair of twin prime numbers are there between integers 1 to 100? पूर्णांकों 1 से 100 तक के मध्य अभाज्य युग्मों की संख्या क्या है? तो प्रश्न में किसकी बात हो रही है? अभाज्य युग्मों की बात हो रही है, ट्विन प्राइम नंबर्स की बात हो रही है। अब अभाज्य संख्या क्या है? ऐसी संख्याएं जो एक से और खुद से कटती हैं वो अभाज्य होती हैं। तो अब युग्म कौन से होते हैं उनके, ठीक है। तो अगर हम कोई एग्जाम्पल ले, जैसे कि हमने अभाज्य संख्या ले ली 3, ठीक है। तो अब 3 में के बाद अगर हम 3 में 2 जोड़ते हैं तो उसकी अगली सं-, मतलब जो संख्या मिलेगी 3 में 2 जोड़ने पर कितना मिलेगा हमें? 5 मिलेगा। तो 5 अभाज्य संख्या है क्या? हाँ, 5 भी अभाज्य संख्या है। इसका मतलब 3 और 5 मेरी क्या हो गई? अभाज्य युग्म हो गए मेरे। 3 और 5 मेरे अभाज्य युग्म हो गए, ठीक है। तो ऐसे ही आपको संख्या बतानी है 1 से 100 तक के बीच में ऐसी कितनी अभाज्य युग्म, ऐसे कितनी ट्विन प्राइम नंबर से ये बताने हैं। तो पहला जो ट्विन है वो क्या है? 3 एंड 5 है। 2 एंड 3 कंसिडर नहीं होता है क्योंकि उसमें, अ, 2 ऐड करने पर 3 नहीं मिल रहा है, 1 ऐड करने पर ही मिल रहा है, इसीलिए 2 and 3 twin prime number नहीं है। फाइव, 3 एंड 5 है। उसके बाद है नेक्स्ट 7 एंड 5 है ना, 5 में 7 ऐड करेंगे तो 5 में 2 ऐड करेंगे 7, देन उसके बाद 11 एंड 13, फिर उसके बाद है, उसके बाद है 41 एंड 43, उसके बाद है 59 एंड 61, फिर उसके बाद है 71 एंड 73, ठीक है। तो ये सारे हैं मेरे twin prime numbers between 1 to 100। 1 से 100 तक की संख्या के बीच में इतने प्राइम नंबर्स हैं, इतने ट्विन प्राइम नंबर के पेयर्स हैं। तो कितने हैं टोटल? 8 हैं। तो इसका आंसर मेरा क्या हो गया? फोर्थ, फोर्थ ऑप्शन मेरा राइट हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
If this 21,168 is equal to this, where a and b are natural numbers, then what is the value of this statement? ठीक है, तो हमें ये दिया गया है और जिसमें ए, बी और सी मेरी क्या है, प्राकृत संख्याएं हैं, तो इसका मान बताना है आपको। ठीक है, तो क्वेश्चन डिफ़िकल्ट नहीं है, काफ़ी आसान है ये, अगर आप ध्यान से करें तो। करना क्या है, हमें क्वेश्चन में पहली बात दिया क्या है कि इक्कीस हज़ार एक सौ अड़सठ बराबर है किसके, दो की घात ए है। दो की घात ए है मतलब दो को कई बार गुणा किया गया है, सीधी सी बात है, और तीन को कई बार गुणा किया गया है और सात को। तो कितनी बार तीन की संख्या है, कितनी बार दो की संख्या है, कितनी बार सात की संख्या है, ये अगर हम पता करेंगे तो हमें ए, बी और सी का मान पता चल जाएगा, है कि नहीं। तो अब ए और बी, ए बी सी का मान कैसे मिलेगा? अगर हम ये दो, मतलब ये संख्या को दो से भाग दे दें, तीन से भाग दे दें, सात से भाग दे दें, तो यहाँ पर जो संख्याएं हैं वो हमें पता चल जाएंगी, उनका गुणनफल पता चल जाएगा। ठीक है, तो हम यही करने वाले हैं। क्या करेंगे, 2168 को हम डिवाइड करेंगे 2, 3 एंड 7 से। तो 2 से डिवाइड करने पर क्या होता है, 2 से डिवाइड करने पर 1 0 5 8 4। ठीक है, अब 3 से कैंसिल करेंगे तो क्या होगा, तीन तिहाई नौ, पंद्रह दूनी और अट्ठे चौबीस। अब अगर हम इसे 7 से कैंसिल करेंगे तो क्या मिलेगा मुझे, फाइव ज़ा ज़ीरो एंड फोर। मतलब यहाँ पर जो संख्याएं हैं उनका गुणनफल कितना है, 504 है। उनका गुणनफल है 504। मतलब अगर मैं 504 का गुणनखंड निकालूं तो मुझे यहाँ पर कितने बार 2 है, कितने बार 3 है, कितने बार 7 है, ये पता चल जाएगा। ठीक है, तो अगर आप इसका गुणनखंड निकालोगे तो आपको मिलेगा कुछ ऐसा, 2 का गुणा मिलेगा आपको 3 बार, 2 3 बार मिलेगा, उसके बाद 3 की संख्या 2 बार मिलेगी और जो 7 है वो 1 बार मिलेगा। ठीक है ना, तो 2 मुझे कितनी बार टोटल मिल रहा है, 4 बार मिल रहा है, मतलब ए का मान कितना हो गया, 4 हो गया। 3 कितनी बार मिल रहा है मुझे, 3 बार मिल रहा है, मतलब बी का मान कितना हो गया, 3 हो गया। और 7 कितनी बार मिल रहा है मुझे, 2 बार मिल रहा है, मतलब सी का मान कितना हो गया, 2 हो गया। ठीक है, तो मुझे सारी वैल्यूज़ मिल गई कि ए का मान कितना होगा, बी का मान कितना होगा, सी का मान कितना होगा। तो आप सीधा सीधा इसमें वैल्यू पुट करके फाइंड कर सकते हैं कि आंसर क्या होगा। तो अगर मैं इसमें ए का मान 4 रखूं तो कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह, माइनस फाइव बी, बी का मान कितना निकला, तीन मिला मुझे, तो क्या हो जाएगा ये फिफ्टीन प्लस सी, सी कितना मिला, टू मिला, ठीक है। तो सिक्सटीन प्लस टू एटीन हो गए, एटीन में से फिफ्टीन गए, कितने बचे, तीन बचे, अठारह में से पंद्रह गए, कितने बचे, तीन बचे। तो आंसर मेरा क्या हो गया, फोर्थ, फोर्थ मेरा राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Let x be the least number which when divided by 8, 12, 20, 28, 35 leaves a remainder 5 in each case. What is the sum of digits of x? माना कि x वह सबसे छोटी संख्या है जिसे इन सभी संख्याओं से भाग देने पर प्रत्येक दशा में पाँच बचता है, ठीक है। तो x के अंकों का योग बताना है आपको। तो ऐसे क्वेश्चन करने के बहुत सारे शॉर्ट ट्रिक्स हैं, मगर मैं आपको ट्रिक्स नहीं बताने वाली क्योंकि CTET में आपके पास इतना टाइम होता है कि आप हर एक क्वेश्चन स्क्रैच से सॉल्व कर सकें, ठीक है। तो हम क्वेश्चन को समझेंगे क्योंकि कितनी ट्रिक्स याद करेंगे, हर एक क्वेश्चन को करने के लिए ट्रिक्स याद करेंगे तो रिलेवेंट नहीं है ये CTET के लिए। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बात हो रही है कि x वह सबसे छोटी संख्या है जो इन सभी से भाग देने पर पाँच बचता है, ठीक है। तो हमने ऐसी संख्या के बारे में हम जानते हैं जब बहुत सारी संख्याएं दी हुई हों और उससे जो इन सभी से जो एक संख्या जो कट जाती है पूरी तरीके से, सबसे छोटी संख्या, उसको हम एलसीएम के नाम से जानते हैं, है ना, लसावी के नाम से जानते हैं कि लसावी वह संख्या होती है जो दी गई संख्याओं से पूर्णतः कट जाती है। सबसे छोटी वह संख्या जो दी गई संख्याओं से पूर्णतः कट जाती है वो होता है एलसीएम मेरा, वो मेरा लसावी होता है, ठीक है। तो इसका और फिर क्या बोला है क्वेश्चन में कि x वह सबसे छोटी संख्या है जिसे इन सभी से भाग देने पर प्रत्येक दशा में पाँच बच रहा है। मतलब क्वेश्चन में क्या पूछा है कि एलसीएम से वो पाँच बड़ा है, है ना। क्वेश्चन में जिस नंबर की वैल्यू, जिस जिस नंबर की बात हो रही है वो एलसीएम से पाँच बड़ा है, तभी तो पाँच बचेगा, है कि नहीं। तो इसीलिए मुझे पहले क्या फाइंड करना है, एलसीएम निकालना है और उसमें पाँच जोड़ दूंगी तो मैं, मुझे वह संख्या मिल जाएगी, ठीक है। तो इस सब का एलसीएम निकाल लेंगे। एलसीएम आप नॉर्मल मेथड से भी ऐसे भी कर सकते हैं या दूसरा भी तरीका है, अभी नेक्स्ट के क्वेश्चन में हम देखेंगे कि कैसे निकालते हैं एलसीएम विदाउट फैक्टराइजेशन, ठीक है। तो अब यहाँ पर इसको अगर मैं फोर से कैंसिल करूँ तो ये मेरा टू हो जाएगा, ये मेरा थ्री हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, ये सेवन हो जाएगा और ये थर्टी फाइव ऐसे ही रहेगा।
ठीक है, अब इसको अगर मैं सेवन से कैंसिल करूँ तो यहाँ पर मेरा ये वन हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा, करेक्ट। ये फोर रहेगा, ये थ्री रहेगा, ये टू रहेगा। अब इसको अगर मैं फर्दर टू से कैंसिल करूँ तो ये वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये थ्री रहेगा, ये वन रहेगा और ये फाइव रहेगा। मतलब मुझे यहाँ पर क्या मिल रही हैं, कौन सी संख्याएं मिल रही हैं, four seven two three two and five. ठीक है, तो इन सभी का मैं गुणा कर दूंगी तो मुझे एलसीएम मिल जाएगा। तो ये ट्वेंटी एट हो गया और उसको मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ, ट्वेंटी एट को थ्री से मल्टीप्लाई करने पर कितना होगा, एटी फोर होगा। और फिर यहाँ पर टू है और फाइव है, मीन्स टेन हो गया, तो यहाँ पर ज़ीरो मिल गया। मतलब मुझे एलसीएम कितना मिला, एट फोर्टी मिला। अब यहाँ पे किस संख्या की बात हो रही है, एलसीएम से पाँच बड़ी संख्या, तो इससे पाँच बड़ी क्या हो जाएगी, एट फोर्टी फाइव। ठीक है, अब इन स, इस संख्या के अगर आप अंकों को जोड़ें, अगर आप इसके डिजिट्स का सम लें तो कितना हो रहा है, eight and four twelve and five seventeen हो रहा है। तो मेरा आंसर क्या मिला, फोर्थ मेरा आंसर हो गया। ठीक है, अगर आपको एक्सप्लेनेशन समझ आ रही है तो चैनल को subscribe कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आपको कुछ भी नहीं समझ आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What number should be subtracted from each of fifty, sixty one, ninety two, one hundred and seventeen so that the number so obtain in this order are in proportion. ठीक है, अब क्वेश्चन में किसकी बात हो रही है यहाँ पर कि ये ये चार संख्याएं दी गई हैं और बताना है कि इन इन सभी में से मैं ऐसी कौन सी संख्या घटाऊं कि ये समानुपात में हो जाए। ठीक है, तो आपको क्या बताना है कि समानुपात में कैसे होगी, इसके लिए बताना है कि क्या करें हम, कितना घटाएं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इजी है, खाली आप माइनस करके बता सकते हो। पहले तो समानुपात मीन्स क्या, अगर समझो आपके पास नंबर दिया है थ्री सिक्स सेवन फोर्टीन, ठीक है, अगर इसको बोले कि अगर ये समानुपात में है, समानुपात में होने का मतलब क्या कि अगर मैं इन सभी को का, इनको काटूं तो इनको जो इसके बाद जो रेशियो मिलेगा, इसके बाद जो अनुपात मिलेगा वो एक बराबर होगा, है ना। इसको तीन से काटेंगे तो ये तीन, ये एक हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, और इसको सात से काटने पर क्या हो जाएगा, ये ये वन हो जाएगा और ये टू हो जाएगा। मतलब क्या हुआ, किसी संख्या से काटने पर मुझे जो अनुपात मिल रहा है दोनों का वो समान मिल रहा है, मतलब दोनों क्या है, समानुपाती हैं। मतलब तीन छः सात और चौदह क्या है, समानुपाती हैं, वो प्रपोर्शन में है। ठीक है, तो अब इन सभी संख्याओं में से मुझे क्या करना है, ऐसी संख्या घटानी है जिसको घटाने पर मुझे जो नंबर मिलेगा वो समानुपाती हो, प्रपोर्शन में हो जाए। तो अगर मैं पहला इसमें एग्जाम्पल लूँ, फोर्टीन माइनस करूँ तो कितना हो जाएगा, ये थर्टी सिक्स हो जाएगा डिवाइडेड बाय सिक्सटी वन में से फोर्टीन माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा? फोर्टी सेवन। नाइन्टी टू में से फोर्टीन माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी एट और फिर ये हो जाएगा एक सौ तीन। ठीक है, तो यहाँ पर हमें कोई भी संख्या ऐसा दिख नहीं रहा है कि इसको कैंसिल करने पे ये एक रेशियो में कन्वर्ट हो जाए। ठीक है, अब नेक्स्ट नेक्स्ट माइनस करके देखते हैं सेवनटीन। सेवनटीन इससे, इसमें सेवन थ्री और माइनस करना होगा, तो इसको मैं अगर मैं थ्री डायरेक्टली माइनस कर दूँ तो क्या हो जाएगा थर्टी थ्री, ये हो जाएगा फोर्टी फोर, ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव, ये हो जाएगा सौ। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि ये अगर मैं इसको इलेवन से कैंसिल करूँ तो ये थ्री अपॉन फोर हो जाएगा, थ्री इज टू फोर हो जाएगा, और अगर इसको ट्वेंटी फाइव से करूँ तो ये भी थ्री एंड फोर हो जाएगा। मतलब कौन सी संख्या घटाने पर मुझे समानुपाती में संख्याएं मिल रही हैं, तो इसका आंसर है सेकंड सेवनटीन घटाने पे मिलेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A sum of 1710 is divided in one in A, B and C such that 4 times of A, 6 times of B and 9 times of C are equal. What is the difference between A and C? ठीक है, हमारे पास एक राशि दी गई है सत्रह सौ दस रुपये की और बोला गया है कि ए का चार गुना, बी का छः गुना और सी का नौ गुना बराबर है, तो ए और सी के पास जो राशि है उनमें कितना अंतर है। ठीक है, तो क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है, इजी है। पहले देखो क्या दिया है कि चार गुना ए का बराबर है बी के छः गुने से और वो बराबर है सी के नौ गुने से। ठीक है, तो अगर कभी भी आपको ऐसे दिखे कि यहाँ पर इक्वल इक्वल दिया है, ठीक है, इसका इतना गुना इसके बराबर है, इसका इतना गुना इसके बराबर है, तो इसको आपको अनुपात में बदलना है। ठीक है, अनुपात में बदलना है तो क्या करना है, इन सब का आप एलसीएम ले लो, लसावी ले लो। लसावी कैसे लेंगे, देखो दूसरा तरीका है, चार को मैं क्या लिख सकती हूँ, दो गुणे दो लिख सकती हूँ, छः को मैं क्या लिख सकती हूँ, दो गुणे तीन लिख सकती हूँ, है ना, नौ को क्या लिख सकती हूँ, तीन गुणे तीन। अब इसमें कॉमन नंबर्स क्या हैं, ये टू है कॉमन, ये टू है कॉमन, तो टू को एक बार लिख लिया, ये थ्री है कॉमन यहाँ पर, ये थ्री है कॉमन, तो थ्री को एक बार लिख लिया। अब बचा क्या, ये टू बचा, ये थ्री बचा, है ना।
तो ये जो मुझे मिल रहा है ये मेरा लसावी है, ये मेरा एलसीएम है, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करोगे तो आपको कितना मिलेगा, थर्टी सिक्स मिलेगा, ठीक है। मुझे एलसीएम कितना मिला, थर्टी सिक्स मिला। अब ए का अनुपात कितना है उसके लिए क्या करेंगे कि छत्तीस में छत्तीस में चार से भाग दे देंगे, क्योंकि वो चार गुना है ना। तो छत्तीस में भाग देने पर क्या होगा, नाइन मिलेगा मुझे। फिर छः से भाग देने पर क्या मिलेगा मुझे, छः मिलेगा। फिर नौ से भाग देने पर, छत्तीस को नौ से भाग देने पर चार मिलेगा। मतलब ए बी सी का अनुपात कितना मिला मुझे, नौ अनुपाते छः अनुपाते चार, nine is to six is to four ratio मिला मुझे ए बी एंड सी का। अब मैं डायरेक्टली क्या कर सकती हूँ, बता सकती हूँ कि किसके पास कितने पैसे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुल राशि कितनी है, सत्रह सौ दस रुपये है, है ना। सत्रह सौ दस रुपये मतलब सत्रह सौ दस रुपये मतलब इन सभी को जोड़ने पर मुझे सत्रह सौ दस के बराबर मिलेगा, ठीक है। तो ये कितने हो रहे हैं, नाइनटीन हो रहे हैं। नाइनटीन अगर सत्रह सौ से सत्रह सौ दस को उन्नीस से भाग देंगे तो कितना मिलेगा मुझे, नब्बे मिलेगा, है ना। तो ये मुझे क्या मिला, यहाँ पर x का मान कितना मिला, नब्बे मिला। अब यहाँ पर पूछा है कि a और c में अंतर क्या होगा, तो a और c का अंतर कितना है, पाँच है, है कि नहीं, पाँच है तो पाँच को नब्बे से आप गुणा कर दोगे, x के मान से गुणा कर दोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो नौ पचे पैंतालीस होता है, तो फिर कितने हुए, चार सौ पचास रुपये। तो ए और बी, ए और सी में के पास जो राशि है उनमें अंतर क्या है, सेकंड, चार सौ पचास रुपये का अंतर है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The number of fruits in basket A and B are in the ratio seven is to nine. If this, if six fruits are taken out from A and put in B, then this ratio becomes one is to three. The total number of fruits in A and B are what? देखो दो हमारे पास टोकरी है ए और बी, ठीक है, जिनको, जिनका अनुपात दिया गया है हमें सात अनुपाते नौ, ठीक है। अगर यदि टोकरी ए में से छः फल निकाल कर बी में डाल दिए जाएं तो अनुपात मेरा बदल जाता है एक अनुपाते तीन में, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या बात हो रही है कि पहले अनुपात था सात, सात अनुपाते नौ, ठीक है। अब इसमें से क्या किया गया, छः निकाल दिए गए, ए में से छः निकाल दिए गए और बी में छः डाल दिए गए, तो जो अनुपात हमें मिल रहा है वो किसके बराबर हो जा रहा है, एक बटे तीन के, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ नहीं दिया है तो इसको हम लोग डायरेक्टली लिख नहीं सकते हैं कि यहाँ पे प्लस माइनस कर दिए, तो इसके साथ मुझे कुछ लिखना पड़ेगा। तो ये x हो गया और यहाँ पर भी ये क्या हो गया, x हो गया, ठीक है। अब इसका आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे, तिर्यक गुणा करोगे तो क्या मिलेगा आपको, Twenty one x minus eighteen is equal to nine x plus six, ठीक है। अब इक्कीस में से आप नौ घटाओगे तो कितना मिलेगा, बारह मिलेंगे, बराबर हो गए किसके, ये अठारह और छः हो गए चौबीस, मतलब x बारह एक्स बराबर चौबीस हुआ, मतलब x का मान कितना मिला, दो मिला, है ना। x का मान कितना मिला मुझे, दो मिला। अब दोनों का अनुपात कितना था, एक अनु किस में किस आ, दोनों का अनुपात मुझे मिलेगा, फिर x में इसका गुणा कर दो, सेवन इस टू नाइन था ना, तो x का गुणा करेंगे तो आप मिलेगा चौदह और ये अठारह, तो जोड़ने पर मुझे कितना मिलेगा, बत्तीस, ठीक है ना। चौदह और अठारह जोड़ोगे तो कितना मिलेगा, बत्तीस मिलेगा। तो सेकंड मेरा इसका राइट आंसर हो गया। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दे वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स के साथ वीडियो शेयर करें, और कुछ भी आपका डाउट, सजेशन, फीडबैक देना हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में दें। And thanks for watching.